हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग देखो सालों से अद्रक भारती रसोईयों में इस्तमाल किया जाता रहा है और इसकी खास बज़े है इसका स्वाद जिस भी सब्जी में जिस भी भोजन में हम अद्रक डाल देते हैं तो उसका स्वाद एकदम से बदल जाता है लेकिन स्वाद आपके साथ अद्रक अपने आप में बहुत सारे उस्तियों गुणों से भरपूर है तो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं अद्रक के ग्यार है ऐसे फायदे जो आपको चोंका देंगे तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ नमबर एक फायदा अद्रक पाचन किरिया में बहुत सायक है इसके द्वारा पेट दर्द, पेट में एठान, कब्च की समस्या आदी सभी को आसानी से दूर किया जा सकता है यह अपच की समस्या को दूर करने के साथ साथ आपके पाचन किरिया को बहुत फास्ट कर देता है ज जो कि आपके बहुत सारे जितने कैंसर के टाइप होते हैं, यानि इस्तन कैंसर हुआ, गरवास से का कैंसर हुआ, गाट वाला कैंसर हुआ, आदी सभी में ये बहुत फायदा करने वाला होता है, इसके अंदर पाए जाने वाले कैंसर रोधी गुणों के कारण ये अपने आप अगर अधरक का इस्तिमाल लगातार रूप से किया जाए तो अधरक में पाये जाने वाले जिंजरोल, सोरोल जैसे फाइटो केमिकल्स दिमाग के नियूरोन को छती पहुचाने से रोकते हैं इस अधर पर माना जा सकता है कि अधरक का इस्तिमाल करने से अलजायमर को किसी हद तक नियंतरित किया जा सकता है अंबर चार उल्टी और मतली में लाबदायक इसके अंदर एंटी एमेटिक गुड़ पाये जाते हैं जो कि उल्टी और मतली को रोकने में सायक होते हैं इस अधरक को कम करने में सायक इक्चुली में अधरक में एन लेजेसिक गुड़ पाये जाता है जिसमें ये दर्द निवारक का काम करता है इसलिए खिलाडियों को खेल के बाद चाय में अधरक डाल करके दी जाती है अद्रक के साथ में अगर आप चाय पीते हैं यानि की चाय में अद्रक डाल के पीते हैं तो आपके लिए भाइदेमंद होगी यह आपके pressure, depression को कम करने में साहिक होगा, stress को कम करने में साहिक होता है इसका उपियोग माइग्रेन को कम करने के लिए किया जा सकता है ये दर्दनिवारक के साथ साथ आपके सरदर्द की अगर प्रॉबलम है माइग्रेन की प्रॉबलम होती है तो उसको सॉल्ब करने में अद्रक बहुत साहिक होती है इसलिए जब सरदर्द होता है तो चाय के साथ में अद्रक लेने से हमारा सरदर्द ठीक हो जाता है अमर साथ हेड़ते समंदी रोगों के लिए बहुत ही कारगार यह आपके बलड के प्रेसर को एक दम मैंटेन रखता है बलड प्रेसर आपका बैलेंस रहता है अगर आप अद्रक तो उपियोग सबजी खाने कहीं भी यूज करते हैं तो आपके बलड प्रेसर की समस्या बहुत हद्तक कम हो सकती है यह साथ ही है आपके खुन जमने की प्रिक्रिया को भी किसी हद्तक कंट्रोल करता है कॉलिस्ट्रोल को करें कंट्रोल अद्रक अपने आप में बहुत ज़्यादा गुणों से भरपूर है यह आपके कॉलिस्ट्रोल को कंट्रोल करता है और cholesterol control होने से आपके blood pressure और diabetes जैसी बीमारियों से अपने आप छुटकारा मिलता है अद्रक के अंदर hypotensive प्रवाब पाया जाता है जिससे आपका blood pressure एकदम से maintain रहता है तो ये दोनों ही blood pressure यानी BP law और BPI दोनों ही case में आपने आप में बहुत सायक next diabetes को control करने में सायक actually में अद्रक के अंदर blood sugar को control करने की छमता होती है ये आपके insulin को balance करता है आपके अगर diabetes है और अगर आप लगतार अद्रक का प्रियोग करते हैं तो बहुत अद्रक आपको इसमें सायता मिलने वाली है next बजन घटाने में कारगार बजन अपने आप में obesity की problem अपने आप में बहुत बड़ी समस्या है इसको दूर करने के लिए अद्रक बहुत सायक हो सकता है अगर आप अद्रक तो अपियोग लगतार करते हैं तो आपके कूले के ऊपर जमी हुई चर्वी पेट के ऊपर जमी हुई चर्वी को आसानी से काटा जा सकता है यह बहुत ही सांदार सावित होगा अगर आप इसका उपियोग करते हैं तो बजन कम करने के लिए आप अद्रक को अपनी detox डिंक में सामिल कर सकते हैं या morning में जब आप गरम पानी पीएं तो उसमें थोड़ी से अद्रक कूट करके ढाल दें तो आपको बहुत फाइदा रहने वाला है नेक्स बाई immunity को मजबूत करने में सायक अद्रक immunity को मजबूत करने में बहुत सायक है इसलिए फीवर में जब भी आपके खासी, जुखाम, सर्दी, कुछ भी होता है उस टाइम पर आपको अधरक की चाहे देने की बात कही जाती है जिससे क्या होता है? अधरक आपकी इम्टी को बूस्ट कर देती है और आपके सरीर के अंदर पृति रोदक छमता आ जाती है जिससे आप बीमारियों से आसानी से लड़ पाते हैं अद्रक के अंदर anti-microbial good पाए जाते हैं जिससे ये बैक्टिरिया से लड़ने में सायक होता है और ये आपको infection से बचाता है नेक्स अगर मैं बात करूं तो ये आपकी तवचा को बहुत चमकदार बना सकता है आप अपनी तवचा को चमकदार कील मुआसों से रहत पाना चाते हैं तो आप अद्रक का इस्तमाल करें ये थे आद्रक के फैदे आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और प्लीज वीडियो को लाइक करना ना बूले बहुत मेहनत के द्वारा ये वीडियो बनाया जाता है थैंक्यू सो मच